Question number 19 है, our rectangular carpet has an area of 120 square meter, area दे रखा है and parameter is this, तो मेरे को length of diagonal निकालना है, diagonal का इसा निकलागा, L निकलेगा B, निकलेगा तभी जाके diagonal निकलेगा, area दे रखा है जी, 120, area क्या होता है, L into B, parameter दे रखा है, 46, क्या होता है, 2L plus B, 2 इधर cutting होगी तो कितना होगया, L plus B की value कितनी आगी, 23, अब दो number ऐसे ढूंड़ो, जिनको multiply करने पे 120 बने, और plus minus करने पे 23 बने, जैसे देखो 12 और 10 ले ले, लेकिन 12 और 10 तो 22 होता है, इनको plus करने पे 23 भी तो बनना चाहिए, तो फिर क किया लेंगे, 15 और 8 ले ले, 15 एड़ा 120 और 15 प्लस 8 कितना हो जाएगा, 23 हो जाएगा, बाकि आप एक की value दूसरे में पूट करके वैसे भी कर सकते हो, लेकिन जब हमें निकाल नहीं है, तो फिर जो से, जो सिंपल लगे उससे करो ना, उन्होंने बोला है कि डागिनल निका 25, 8 का 64, तो कितना हो जाएगा, 289, 289 किसका होता है जी, 17 का, तो option हमारा बनेगा, C, 17 मिटर्स